नमस्कार में उरेनु अगरवाल आप देख रहे हैं SKP LINE NEWS धार जिले के काकरदा में एक तेंदुए ने ग्रामिनों पर हमला बोल दिया है तेंदुए ने चार लोगों को अपना निशाना बनाया और तेंदुए मक्के के खेत में जाकर छुब गया है सूशना मिलने के बाद पुलिस और वनविबा की टीम मोके पर पहुँची है और घायल ग्रामिनों को अस्पताल पहुचाया गया है वही ग्रामीनों और वनविवाक की टीम ने मक्के के खेत को गे लिया है तेन दियोग को पकड़ने की कोशिश की जा रही है इंदोर से रेस्क्यू टीम पहुँच चुकी है वही जीले के अधिकारियों का इंत जा रहे देखें खबर SKP Live News पर वहां से वापस आ रहा था घर कुवे के साथ सामने आ गया था और मैंने घर तरफ मूह कर लिया और मैं आया तो मैं समझा कि कई उत्ता होता आया वो तो जोर से आया और मेरको ज़रा सा पलट नहीं देखते देखते जो छलांग लगाए पहले तो एदर से खेका तो उधर पलटी किला जिया और मैं जोर से चिलाया में तो में घरा गया तो फिर मेरको छोड़के भागा लगा तो वह वापस देखते उसको पेचानते नहीं थोड़ा सा तो देखा उसको लेकि था वो क्या मालूँ सेर था की चीता था क्या तो एक लड़ी है हमारी गाउं की लिए उसको करा उसको दाल ले गए उसने और फिर मेरे को हमला करा और मेरे बाद में फिर खड़क सिंक्राइब अब धर्मेंदर से राठोड वन परिचेतर दिकार धामनोट पर लोग इतने खटे होएं क्या कुछ यहां पर घटना कम चलता है यहां पर लोग इखटे हुए जाड़ी जो सामने की और दीख रही है इसमें इन्होंने तेंदवा होना बताया है हमने पगमार्क भी देखे तो इसमें जो है चार लोगों को गहिल किया है तो में पंजे की निशान है उनको तो नोंको धर्मपुरी हस्पिटल में भरती करवाए कोई तेंदवा इंदोर से आ रही है उनको सुचना कर दी गई थी तो तेंदवा यहां से जो है जैसी इस्तिति बनी उसको रेच्व किया ज प्रेज्यर्स